Mix partial derivative. अगर मैक्सवेल के थर्मोडायनेमिकल रिलेशन को अगर हमें समझना है तो ये जो मिक्स partial derivative है इसे हमें समझना होगा। तो मिक्स partial derivative का मतलब क्या होता है? स्टेटमेंट कुछ इस तरीके से होता है, if second derivative of any function is continuous, अगर कोई भी फंक्शन का सेकंड डेरिवेटिव अगर कंटिन्यूस होता है तो उसका जो मिक्स partial derivative होगा वो होगा आइडेंटिकल। और इसको हम लोग मैथमेटिकली कुछ इस तरीके से शो करते हैं, partial differentiation of z with respect to x at constant y, इसका डिफ्रेंसिएशन या फिर बोल सकते हैं इसका rate of change with respect to y, जिसको हमने शो किया दो डिवाइडेड बाय दो वाई, और ये बराबर में होगा partial differentiation of z with respect to y at constant x, इसका रेट ऑफ चेंज एक्स के रेस्पेक्ट में जो कि हमें इंडिकेट कर रहा है दो डिवाइडेड बाय दो एक्स। इसको हम लोग आगे कुछ इस तरीके से लिख सकते हैं, दो स्क्वायर जेड डिवाइडेड बाय दो वाई इंटू दो जेड, इसको हम लोग लिख सकते हैं दो स्क्वायर जेड डिवाइडेड बाय दो एक्स इंटू दो वाई। तो यहाँ पर अगर हम लोग देखें कॉन्सेप्ट कॉन्सेप्ट स्टार्ट करने से पहले मैं क्रेडिट देना चाहूँगा सर अरिजीत दरीबा को, founder of Edupoint YouTube channel. उन्होंने जो थर्मोडायनेमिक्स में जो कॉन्सेप्ट कंसिडर करते हुए चले, उन्होंने जो डेटा एज्यूम किया था सेम डेटा मैं यहाँ पर कंसिडर करने वाला हूँ मिक्स partial derivative को एक्सप्लेन करने के लिए। अगर आपको मेरा कॉन्सेप्ट अगर नहीं समझता है तो it doesn't matter, no problem, आप उनका चैनल एक बार विजिट करिए, एडू पॉइंट बहुत फेमस यूट्यूब चैनल है। उनका एक्सप्लेनेशन भी फैंटास्टिक ब्रिलियंट होता है, उनका एक्सप्लेनेशन, उनका समझाने का तरीका ही अलग है, उनका लेवल ही अलग है एक्सप्लेनेशन का। तो आप उनका चैनल एक बार विजिट करिए, क्योंकि उन्होंने जो डेटा कंसिडर किया और सेम डेटा मैं यहाँ पर कंसिडर कर रहा हूँ। तो यहाँ पर अगर हम लोग देखें, यहाँ पर हमने कंसिडर किया यह है वाई एक्सिस और यहाँ पर कंसिडर किया हमने एक्स एक्सिस। उन्होंने कंसिडर किया था गार्डन वाला एग्जाम्पल, गार्डन और ग्रास वाला उन्होंने एग्जाम्पल कंसिडर किया था घास की हाइट का रेट ऑफ चेंज। तो सेम एग्जाम्पल मैं यहाँ पर कंसिडर करूँगा और सिमिलरली उन्होंने जो डेटा के साथ काम किया है वो सेम डेटा के साथ मैं भी काम करूँगा। तो यहाँ पर हमने कंसिडर किया वाई एक्सिस और यहाँ पर हमने कंसिडर किया एक्स एक्सिस। ये पर्टिकुलर पॉइंट है, यहाँ पर ये जो पर्टिकुलर पॉइंट है इसको हमने कंसिडर किया पॉइंट ए। पॉइंट ए पर z की एक वैल्यू है। Z एक ऐसा वेरिएबल है जो कि हमें इंडिकेट कर रहा है घास की हाइट। तो पॉइंट ए पर जो घास की जो हाइट है वो है टेन सेंटीमीटर पर मीटर। यहाँ पर हमने कंसिडर किया एक पॉइंट, यहाँ पर हमने एज्यूम किया एक पॉइंट, यहाँ पर एक पॉइंट और यहाँ पर एक पॉइंट। यहाँ पर ये पॉइंट और ये पॉइंट दोनों के बीच का जो डिस्टेंस है वो है एक मीटर, मतलब इंडिविजुअल पॉइंट के बीच का जो डिस्टेंस है वो है एक मीटर। यहाँ पर जो डिस्टेंस है एक मीटर, यहाँ पर भी डिस्टेंस एक मीटर, यहाँ पर भी डिस्टेंस एक मीटर। तो अगर यहाँ पर एक मीटर डिस्टेंस, यहाँ पर दो मीटर, यहाँ पर तीन मीटर, यहाँ पर चार मीटर, तो पॉइंट और पॉइंट बी दोनों के बीच का जो डिस्टेंस होगा वो होगा चार मीटर। तो पॉइंट ए पर जो घास की जो हाइट है उसको हमने कंसिडर किया वो है टेन सेंटीमीटर पर मीटर।
अभी क्या होता है एक्स एक्सिस के अलोंग जो घास की जो हाइट होती है वो चेंज कर जाती है और जो घास की जो हाइट है उसका जो रेट ऑफ चेंज है वो है वन सेंटीमीटर पर मीटर। तो जो घास की जो हाइट है उसका रेट ऑफ चेंज है एक्स एक्सिस के अलोंग जो कि है वन सेंटीमीटर पर मीटर, मतलब हर एक मीटर जो घास की जो हाइट होगी वो एक सेंटीमीटर इंक्रीज़ करेगी। तो अगर ये पॉइंट ए पर अगर घास की हाइट अगर टेन सेंटीमीटर पर मीटर होती है तो ये पर्टिकुलर पॉइंट पर घास की जो हाइट होगी वो इलेवन सेंटीमीटर पर मीटर हो जाएंगी। ये पर्टिकुलर पॉइंट पर घास की हाइट ट्वेल्व सेंटीमीटर पर मीटर हो जाएंगी। ये पर्टिकुलर पॉइंट पर घास की हाइट थर्टीन सेंटीमीटर पर मीटर हो जाएंगी। ये पर्टिकुलर पॉइंट पर घास की हाइट फोर्टीन सेंटीमीटर पर मीटर हो जाएंगी। तो यहाँ पर अगर हम लोग देखें, जब हम लोग ए से बी की तरफ प्रोसीड कर रहे हैं तो उस केस में हर एक मीटर में घास की जो हाइट है वो वन सेंटीमीटर इंक्रीज़ कर जा रही है। तो पॉइंट बी पर जो घास की जो हाइट होगी वो होगी फोर्टीन सेंटीमीटर पर मीटर, जिसको हमने यहाँ पर कंसीडर किया। तो ये जो सेम डेटा है सर ने कंसीडर किया अपने कॉन्सेप्ट में, तो ये सेम डेटा को मैं भी कंसीडर कर रहा हूँ एक्सप्लेनेशन के लिए। तो यहाँ पर अभी अगर हम लोग देखें अभी होता क्या है, हम लोग अभी वर्टिकली ऊपर जाते हैं, वर्टिकली हम लोग कुछ इस तरीके से ऊपर जाते हैं। तो जब हम लोग वर्टिकली ऊपर जाते हैं तो घास की जो हाइट है उसका जो रेट ऑफ चेंज है एक्स एक्सिस के अलोंग जो कि वन सेंटीमीटर पर मीटर है वो हो जाता है टू सेंटीमीटर पर मीटर। तो यहाँ पर जो घास की जो हाइट है वो टू सेंटीमीटर पर मीटर हो जाती है। सिमिलरली हम लोग ऊपर जाते हैं, घास की हाइट हो जाती है थ्री सेंटीमीटर पर मीटर, और ऊपर जाते हैं तो जो घास की जो हाइट होती है वो हो जाती है फोर सेंटीमीटर पर मीटर। यहाँ पर अगर हम लोग देखें पॉइंट और पॉइंट बी दोनों के बीच का जो डिस्टेंस है वो है फोर मीटर, पॉइंट डी और पॉइंट सी दोनों के बीच का जो डिस्टेंस होगा वो भी होगा फोर मीटर। तो पॉइंट डी पर जो घास की जो हाइट है उसका जो रेट ऑफ चेंज है एक्स एक्सिस के अलोंग वो है four centimetre per metre. Point B और पॉइंट सी दोनों के बीच का जो डिस्टेंस है उसको हमने कंसिडर किया वो है थ्री मीटर। तो पॉइंट बी और पॉइंट सी दोनों के बीच का जो डिस्टेंस है वो तीन मीटर होता है। और पॉइंट बी पर जो घास की जो हाइट है यहाँ पर हमने कंसिडर किया था ये वाले केस में घास की हाइट का rate of change X axis के अलोंग जो कि है वन सेंटीमीटर पर मीटर। हम लोग ऊपर जाते तो उस केस में जो एक्स एक्सिस के अलोंग घास की जो हाइट का जो रेट ऑफ चेंज होता है वो टू सेंटीमीटर पर मीटर हो जाता है, और ऊपर जाते तो तीन सेंटीमीटर पर मीटर हो जाता है, और ऊपर जाते तो चार सेंटीमीटर पर मीटर हो जाता है। अभी हम लोग कंसिडर करेंगे घास की हाइट का rate of change Y axis के अलोंग। तो पॉइंट बी पर जो घास की जो हाइट है उसका जो रेट ऑफ चेंज है वाई एक्सिस के अलोंग वो है सिक्स सेंटीमीटर पर मीटर, जो कि हमें ये वाली एरो इंडिकेट कर रही है। यहाँ पर ये जो वर्टिकल जो एरो एरो है, ये आप कर्सर की टिप को केयरफुली नोटिस करो, ये जो वर्टिकल जो एरो है आपको इंडिकेट कर रही है घास की हाइट का रेट ऑफ चेंज जो कि है सिक्स सेंटीमीटर पर मीटर। तो अगर हम लोग देखें पॉइंट बी पर जो घास की जो हाइट है उसका rate of change six centimetre per metre होता है, मतलब पॉइंट बी से पॉइंट सी के बीच में जो घास की जो हाइट है उसका जो रेट ऑफ चेंज है वाई एक्सिस के अलोंग वो है सिक्स सेंटीमीटर पर मीटर, और पॉइंट बी और पॉइंट सी दोनों के बीच का जो डिस्टेंस है वो है तीन मीटर। तो पॉइंट सी पर घास की हाइट कितनी होनी चाहिए? पॉइंट सी पर जो घास की जो हाइट है वो thirty two centimetre per metre होना चाहिए, क्योंकि अगर हम लोग देखें पॉइंट बी से पॉइंट सी के तरफ जो घास की जो हाइट है उसका जो रेट ऑफ चेंज है वो है सिक्स सेंटीमीटर पर मीटर, और पॉइंट बी और पॉइंट सी दोनों के बीच का जो सिक्स सेंटीमीटर कौन से डायरेक्शन में वाई एक्सिस के अलोंग, और पॉइंट बी और पॉइंट सी दोनों के बीच का डिस्टेंस अगर तीन मीटर का होता है तो सिक्स को थ्री के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें मिल जाएगा एटीन।
तो पॉइंट बी से पॉइंट सी के बीच में जो घास की जो हाइट है उसका जो रेट ऑफ चेंज है वो, और पॉइंट ए से पॉइंट बी पर जो घास की जो हाइट है वो है 14 सेंटीमीटर पर मीटर। तो पॉइंट बी पर घास की हाइट 14 सेंटीमीटर पर मीटर होती है, और जब हम लोग पॉइंट बी से पॉइंट सी पर जाएंगे तो जो घास की जो हाइट होगी वो होगी 18 सेंटीमीटर पर मीटर। 18 सेंटीमीटर और 14 सेंटीमीटर दोनों को अगर हम लोग ऐड कर दें तो पॉइंट सी पर जो घास की जो हाइट होगी वो होगी 32 सेंटीमीटर पर मीटर। तो I hope आपको कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा। सिमिलरली अब क्या होता है, जो घास की जो हाइट है उसका जो रेट ऑफ चेंज है वाई एक्सिस के अलोंग, जो कि हमें ये वाली एरो इंडिकेट कर रही है, जो कि कर्सर की टिप शो कर रही है, तो जो घास की जो हाइट है उसका जो रेट ऑफ चेंज है वाई एक्सिस के अलोंग वो डिक्रीज़ करते जाते हैं जैसे हम लोग एक्स एक्सिस के अपोजिट डायरेक्शन में आगे बढ़ते जाते हैं। तो इसका मतलब यहाँ पर जो घास की जो हाइट होगी वो होगी 5 सेंटीमीटर पर मीटर वाई एक्सिस के अलोंग, यहाँ पर घास की हाइट होगी 4 सेंटीमीटर पर मीटर, यहाँ पर घास की हाइट होगी 3 सेंटीमीटर पर मीटर, यहाँ पर होगी 2 सेंटीमीटर पर मीटर, यहाँ पर भी होगी 2 centimetre per metre. Just for an example हम लोग एज्यूम करते हुए चलते हैं, क्योंकि जो एरो का जो मैग्नीट्यूड है वो है सेम, तो यहाँ पर भी हम लोग एज्यूम करते हुए चल रहे हैं घास की जो हाइट है वाई एक्सिस के अलोंग वो है 2 सेंटीमीटर पर मीटर। तो यहाँ पर अगर हम लोग देखें, जैसे कि हमने डिस्कस किया था, जब हम लोग पॉइंट ए से पॉइंट बी की तरफ जब प्रोपागेट करते हैं तो उस केस में जो घास की जो हाइट है उसका जो रेट ऑफ चेंज है एक्स एक्सिस के अलोंग, उसको हम लोग लिख सकते हैं partial differentiation of z with respect to x, घास की हाइट का rate of change X axis के अलोंग। सिमिलरली जैसे कि हमने डिस्कस किया था, जब हम लोग वर्टिकली ऊपर जाते हैं तो उस केस में जो घास की जो हाइट है उसका जो रेट ऑफ चेंज है एक्स एक्सिस के अलोंग, जो कि था 1 सेंटीमीटर पर मीटर, वो 2 सेंटीमीटर पर मीटर हो जाता है यहाँ पर, यहाँ पर हो जाता है 3 सेंटीमीटर पर मीटर, यहाँ पर हो जाता है 4 सेंटीमीटर पर मीटर। तो वाई एक्सिस के अलोंग भी चेंज हो रहा है, तो हम लोग बोल सकते हैं ये टर्म का, ये टर्म का rate of change Y axis के अलोंग, जो कि हमें ये वाला टर्म इंडिकेट कर रहा है दो डिवाइडेड बाय दो वाई। तो अगर हम लोग यूनिट अगर ऑब्टेन करें तो हमें मिल जाएगा 1 सेंटीमीटर पर मीटर स्क्वायर। कैसे, यहाँ पर अगर हम लोग देखें ये वाले पॉइंट से ये वाले पॉइंट के बीच में जो घास की जो हाइट है उसमें जो चेंज हो रहा है वो हो रहा है 1 सेंटीमीटर का। सिमिलरली यहाँ पर भी 1 सेंटीमीटर, यहाँ पर भी 1 सेंटीमीटर, यहाँ पर भी 1 सेंटीमीटर। और जब हम लोग वर्टिकली ऊपर जा रहे हैं तो उस केस में जो चेंज हो रहा है वो हो रहा है 2 सेंटीमीटर पर मीटर, मतलब जो घास की जो हाइट है उसका जो रेट ऑफ चेंज है वो हो जा रहा है 2 सेंटीमीटर पर मीटर, यहाँ पर हो जा रहा है 3 सेंटीमीटर पर मीटर, यहाँ पर हो जा रहा है 4 सेंटीमीटर पर मीटर। मतलब यहाँ पर जो चेंज है उसका जो डिफरेंस है, मतलब एक्स एक्सिस के अलोंग जो चेंज है उसका जो डिफरेंस है वो है 1 सेंटीमीटर। सिमिलरली वाई एक्सिस के अलोंग जब हम लोग प्रोपागेट कर रहे हैं तो उस केस में भी जो चेंज हो रहा है वो हो रहा है 1 सेंटीमीटर का, जो डिफरेंस है वो है 1 सेंटीमीटर का। तो यहाँ पर हमें मिल जाएगा 1 सेंटीमीटर पर मीटर स्क्वायर। तो सिमिलरली यहाँ पर अगर हम लोग देखें, जैसे कि हमने डिस्कस किया था, तो ये जो टर्म है ये इसका क्या सिग्निफिकेंस है, ये आपको क्या शो कर रहा है, इसका मतलब क्या है, I hope आपको समझ में आ गया होगा। सिमिलरली अभी होता क्या है, यहाँ पर अगर हम लोग देखें पॉइंट ए पर जो घास की जो हाइट है, पॉइंट ए पर जो घास की जो हाइट है उसका जो रेट ऑफ चेंज है वाई एक्सिस के अलोंग उसको हमने कंसीडर किया 2 सेंटीमीटर पर मीटर।
और अगर पॉइंट ए पर घास की हाइट अगर टेन सेंटीमीटर होती है और पॉइंट ए पर पॉइंट ए से पॉइंट डी के बीच में जो घास की जो हाइट है उसका जो रेट ऑफ चेंज होगा अगर वो टू सेंटीमीटर पर मीटर होता है तो पॉइंट डी पर जो घास की जो हाइट होगी वो कितनी होगी? मतलब मैं बोलना क्या चाह रहा हूँ, पॉइंट ए पर घास की जो हाइट है पॉइंट ए से पॉइंट डी के बीच में, पॉइंट ए से पॉइंट डी के बीच में, जैसे कि हमने डिस्कस किया था पॉइंट ए से पॉइंट बी के बीच में यहाँ पर घास की जो हाइट है उसका जो रेट ऑफ चेंज है एक्स एक्सिस के अलॉन्ग वो है one centimetre per metre. Similarly point A से पॉइंट डी के बीच में जो घास की जो हाइट है उसका जो रेट ऑफ चेंज है वाई एक्सिस के अलॉन्ग वो है टू सेंटीमीटर पर मीटर। यहाँ पर था तीन सेंटीमीटर पर मीटर, यहाँ पर था चार सेंटीमीटर पर मीटर, यहाँ पर पाँच सेंटीमीटर पर मीटर, यहाँ पर छः सेंटीमीटर पर मीटर था, है ना, हमने यही डिस्कस किया था ना। सिमिलरली यहाँ पर जो घास की जो हाइट है उसका जो रेट ऑफ चेंज है वाई एक्सिस के अलॉन्ग वो है टू सेंटीमीटर पर मीटर। तो अगर पॉइंट ए पर घास की हाइट अगर टेन सेंटीमीटर पर मीटर होती है और पॉइंट ए से पॉइंट डी के बीच में घास की हाइट का रेट ऑफ चेंज अगर टू सेंटीमीटर पर मीटर होता है तो ये पर्टिकुलर पॉइंट डी पर जो घास की जो हाइट होगी वो होगी सिक्सटीन सेंटीमीटर पर मीटर। क्योंकि अगर हम लोग देखें यहाँ पर पॉइंट ए पर जो घास की जो हाइट है वो है टेन सेंटीमीटर यहाँ पर, और जो रेट ऑफ चेंज है वो है टू सेंटीमीटर का, मतलब हर एक मीटर में दो सेंटीमीटर घास की जो हाइट होगी वो इंक्रीज़ करेगी और हर एक पॉइंट के बीच का जो डिस्टेंस है वो है एक मीटर। तो यहाँ पर अगर हम लोग देखें यहाँ पर अगर टेन सेंटीमीटर होती है घास की हाइट तो ये पर्टिकुलर पॉइंट पर घास की हाइट हो जाएंगी ट्वेल्व सेंटीमीटर पर मीटर। ये पर्टिकुलर पॉइंट पर घास की हाइट हो जाएंगी फोर्टीन सेंटीमीटर पर मीटर, क्योंकि हर एक मीटर दो सेंटीमीटर इंक्रीमेंट होगा। यहाँ पर एक मीटर के दौरान हो जाएंगी सिक्सटीन सेंटीमीटर पर मीटर, तो ये पॉइंट डी पर जो घास की जो हाइट होगी वो होगी सिक्सटीन सेंटीमीटर पर मीटर। तो ये जो कंडीशन है वो हमें ये वाला डिफ्रेंसिएशन शो कर रहा है, partial differentiation of z with respect to y, घास की हाइट का rate of change y axis के अलोंग। सिमिलरली यहाँ पर अगर हम लोग देखें ये टर्म का rate of change x axis के अलोंग जब हम लोग पॉइंट डी से पॉइंट सी के तरफ प्रोपागेट करेंगे तभी। तो यहाँ पर अगर हम लोग देखें यहाँ पर ये वाला जो डिफ्रेंसिएशन और ये वाला जो डिफ्रेंसिएशन होगा दोनों एग्जैक्टली बराबर में हो गए। अगर इसकी भी हमें यूनिट यहाँ पर ये वाला जो डिफ्रेंसिएशन है अगर इसकी भी अगर हमें value one centimetre per metre square मिल जाती है तो इसका मतलब ये वाला डिफ्रेंसिएशन और ये वाला डिफ्रेंसिएशन दोनों बराबर में होने वाले हैं। तो यहाँ पर इसकी जो यूनिट है वो भी हमें वन सेंटीमीटर पर मीटर स्क्वायर मिलना चाहिए, तो ये हमें कैसे मिलेंगी? तो यहाँ पर अगर हम लोग देखें जैसे कि हमने डिस्कस किया था, हम लोग पॉइंट ए से पॉइंट बी के तरफ जाते हैं, पॉइंट बी से पॉइंट सी के तरफ जाते हैं और जो घास की जो हाइट होती है वो होती है thirty two centimetre per metre. Similarly हम लोग पॉइंट ए से पॉइंट डी के तरफ जाएंगे, पॉइंट डी से पॉइंट सी के तरफ जाएंगे और पॉइंट सी पर अगर हमें घास की height thirty two centimetre per metre मिलती है तो उस केस में यहाँ पर भी हमें जो वैल्यू होगी वो मिलेगी one centimetre per metre square और यहाँ पर दोनों जो डिफ्रेंसिएशन हो गए वो बराबर में हो गए। तो अब तक के हमने डिस्कस किया पॉइंट डी पर जो घास की जो हाइट होती है वो होती है सिक्सटीन सेंटीमीटर पर मीटर।
सिमिलरली यहाँ पर अगर हम लोग देखें, जब हम लोग पॉइंट डी से पॉइंट सी की तरफ प्रोपगेट करेंगे तो उस केस में जो घास की जो हाइट है उसका जो रेट ऑफ चेंज होगा एक्स एक्सिस के अलॉन्ग वो कितना होगा। तो सबसे पहले अगर हम लोग देखें, हमने स्टार्टिंग में ही डिस्कस किया था पॉइंट डी पर जो घास की जो हाइट है उसका जो रेट ऑफ चेंज है वो है 4 सेंटीमीटर पर मीटर एक्स एक्सिस के अलॉन्ग। तो अगर पॉइंट डी और पॉइंट सी दोनों के बीच का डिस्टेंस अगर 4 मीटर होता और पॉइंट डी से पॉइंट सी की तरफ घास की जो हाइट है उसका रेट ऑफ चेंज अगर 4 सेंटीमीटर पर मीटर होता है तो उस केस में पॉइंट, पॉइंट डी से पॉइंट सी के बीच में जो टोटल जो रेट ऑफ चेंज होगा वो होगा 16 सेंटीमीटर पर मीटर। तो यहाँ पर अगर हम लोग देखें पॉइंट ए से पॉइंट डी के बीच में 16 सेंटीमीटर पर मीटर, पॉइंट डी से पॉइंट सी के बीच में 16 सेंटीमीटर पर मीटर, 16 प्लस 16 32। तो ये पर्टिकुलर पॉइंट पर जो घास की जो हाइट हमें जो मिलेंगी वो मिलेंगी 32 सेंटीमीटर। हेंस ये वाली जो यूनिट होगी उसको हम लोग यहाँ पर कंसिडर कर सकते हैं, दोनों डिफ्रेंसिएशन बराबर में हो गए। अगर ऐसा नहीं होता, मतलब हम लोग पॉइंट ए से पॉइंट डी के तरफ जा रहे हैं और पॉइंट डी से पॉइंट सी के तरफ जा रहे हैं और उस केस में पॉइंट सी पर अगर हमें घास की हाइट 32 सेंटीमीटर पर मीटर नहीं मिलती तो उस केस में यहाँ पर हमें जो वैल्यू होती वैल्यू सेम नहीं मिलती। हेंस ये जो डिफ्रेंसिएशन और ये जो दोनों जो डिफ्रेंसिएशन होते हैं वो बराबर में नहीं होते। वैसा नहीं हो रहा है तो यहाँ पर ये दोनों जो डिफ्रेंसिएशन हो गए वो बराबर में हो गए। तो हम लोग लिख सकते partial differentiation of z with respect to x at constant y और इसका रेट ऑफ चेंज y के रेस्पेक्ट में equal to partial differentiation of z with respect to y, हम लोग ऐसा भी बोल सकते हैं rate of change in z with respect to y at constant x, इसका rate of change with respect to x दो डिवाइडेड बाय दो एक्स। इसको हम लोग आगे लिख सकते हैं, ये वाले टर्म को हम लोग लिख सकते हैं दो स्क्वायर जेड डिवाइडेड बाय दो वाई इंटू दो जेड, इसको हम लोग लिख सकते हैं दो स्क्वायर जेड डिवाइडेड बाय दो एक्स इंटू दो वाई। तो जो मैथमेटिकल इक्वेशन है ये बहुत इंपॉर्टेंट इक्वेशन है। जब हम लोग मैक्सवेल का फर्स्ट थर्मोडायनेमिकल रिलेशन ऑब्टेन करेंगे तो उस केस में हम लोग ये वाले इक्वेशन को यूज़ करेंगे। तो ये जो मिक्स partial derivative का जो कॉन्सेप्ट है बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपको समझना होगा अगर आपको मैक्सवेल के थर्मोडायनेमिकल रिलेशन को समझना है तो।